हेलो नमस्कार जी, Education Knowledge TV चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? जी हां, हरियाणा पंचायत चुनाव को लेकर आज 10 अक्टूबर 2022 को दो बड़े धमाके किए गए हैं। सरपंच बनना हुआ आसान, सरकार ने कर दी है बहुत बड़ी घोषणा। जी हां, आपको बता दें क्या कुछ इन्फॉर्मेशन आई है। आपको बता दें हरियाणा में 9 जिलों के पंचायत चुनाव घोषित हो चुके हैं, वहीं शेष 13 जिलों के पंचायत चुनाव 13 अक्टूबर को घोषित हो जाएंगे भाई। ठीक है, तो जिन जिन जिलों के घोषित हो चुके हैं वे भी देखिएगा इस वीडियो का अंत तक, जिन जिलों के घोषित नहीं हुए हैं वे भी इस वीडियो का अंत तक देखिएगा, क्योंकि भी बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं। वहीं आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर रहेगी, अगर आपने अभी तक भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा और अपने गांव शहर का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम ज़रूर कमेंट करिएगा। सबसे पहले आपको बता दूं, अगर सर्वसहमति से सरपंच बनता है तो भाई प्रदेश सरकार 51 लाख रुपए देगी भाई। यहाँ पे देखिएगा भाई, प्रदेश सरकार देती है 11 लाख रुपए। यहाँ पे देखिएगा, अगर किसी गांव में सर्वसम्मति से सरपंच चुना जाता हो तो प्रदेश सरकार उस गांव के विकास के लिए अलग से 11 लाख रुपए देती है। ठीक है, और 51 लाख की क्या कुछ बात है मैं पूरी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा, गांव डिंगसरा के सरपंच पद के दो प्रत्याशियों ने सोशल मीडिया पर विकास कार्यों के लिए घोषणाएं की हैं। क्या घोषणाएं की हैं यहाँ पे आपको देख भी सकते। यहाँ पे देखिएगा, एक और यहाँ पे खबर आई हुई है, एक महिला ने किया था कुंवारों के लिए बहू लाने का वादा। ये भी आपने वीडियो देखी होगी, मैंने डाली थी दो दिन पहले ही। और ये झज्जर के एक गांव का मामला था जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी यह महिला, और इन्होंने कहा था कि अगर आप मुझे सरपंच बनाते हैं तो मैं कुंवारों का शादी भी करवाऊंगी। यहाँ पे देखिएगा क्या कुछ इन्फॉर्मेशन है। प्रदेश में पंचायत चुनाव की घोषणा होते ही फतेहाबाद जो फतेहाबाद के गांव डिंगसरा के जो संभावी प्रत्याशी फोरम में आ गए हैं भाई, फॉर्म में आ गए हैं। वैसे तो आदमपुर विधानसभा उपचुनाव की घोषणा के चलते जिले में दूसरे चरण में मतदान होने हैं, लेकिन यहाँ पे सर्वसहमति चुनाव की स्थिति में गांव के विकास के लिए प्रतिपाल सिंह जो कि है भाई, उन्होंने 51 लाख रुपए और यहाँ पे अजयपाल जाखड़ ने 21 लाख रुपए देने की पेशकश की है। ये दोनों, ये जो, ये जो दोनों हैं ये संभावित प्रत्याशी सोशल मीडिया पर अपनी अपनी दावेदारी प्रस्तुत कर रहे हैं। एक प्रत्याशी ने सर्वसहमति से सरपंच चुनने पर गांव के विकास के लिए 21 लाख रुपए देने की घोषणा की है। वहीं दूसरी तरफ इक्यावन लाख रुपए देने की बात कही है। और भाई ये तो दे ही रही हैं और प्रदेश सरकार 11 लाख रुपए अलग से देती है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप किस प्रकार का अब सरपंच बनना आसान हो गया है और गांव वालों को रिझाने के लिए कितने बड़े-बड़े वादे किए जा रहे हैं कि भाई आप चुनाव लड़वाओ ही मत और हमें वैसे ही सरपंच चुन दो, हम गांव के विकास के लिए पैसे लगाने के लिए तैयार हैं। ठीक है भाई, तो आपके गांव में क्या कुछ घोषणाएं हो रही हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कैसा माहौल चल रहा है ये भी बताइएगा। धन्यवाद।